प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी केतु हैं अस्विनी नक्षत्र के जन्मे जातक सुन्दर मजबूत शरीर वाले अधिक बुधिमान नम्र सुभाव वाले लोकप्रिय धर्वान तथा भागिशाली होते हैं ऐसे जातक श्वरभत बुधिमत्ता पूर्ण कारियों में प्रसिद्धी पाने वाले अभुसने मुरतनों के प्रेमी मगर जायदात संबंदी मामलों में चिंता करने वाले नेत्रे तो प्रधान कारियों में रुची रखने वाले साथी साथ जोतिस और सास्त्रों में भी रुची रखने वाले पुछ अभिलासी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा केतु और मंगल के स्थिति अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा दो बचकर 25 मिनट तक मीन रासी में ही चलते रहेंगे तर पस्यात मेश रासी में प्रवेश कर जाएंगे ब्रिहस्पति पूना स्वाती नक्षत्र से विशाखा नक्षत्र में प्रवेश कर चुके हैं जो कि ब्रिहस्पति का अपना नक्षत्र है जिन जात्कों के कारक गरह ब्रिहस्पत्ती हैं उनके लिए ब्रिहस्पत्ती की शुगता अपयक्षित मात्रा में मिलनी प्रारम भो जाएगी मेश रासी के जात्कों के लिए दोपहर तक स्वास संबन्धी उतार चड़ाओ मानसिक व्यगरता हर काम करने के प्रति जल्दबाजी और सुभाव में उगरता संभावित है मगर रचनात्मक क्रिया सिलता बनी रहेगी दोपहर बाद भावनात्मक लगाव विक्सित होगा और उर्जावान बने रहेंगे कारचेत की नीरंतरता बरकरार रहेगी नई कार्यों जनाओं के प्रस्ताव विक्सित करने में मदद मिलेगी और आठिक लाव के नए एवसर सामने आएंगे वैवाहिक प्रस्ताव सफल रहेंगे और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्याथियों को सैक्षडी कार्यों में सफलता मिल सकती है अपने प्रयास जारी रखे ब्रिश रासि के जातकों के लिए स्फास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए दोपहर बाद केतु का नक्षट रहोने से हर काम करने के प्रतिया नावर्शक जल्दबाजी ब्यगरता और धन खर्च की इस्थिति संभावित है हलाकि आपकी कारियोजनाएं पूर्वत चलती रहेंगी और नई कारियोजनाओं के लिए आपकी तत्परता और क्रियासीलता बनी रहेगी आठिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा मगर नीजी सुक्स अंसाधनों पर खर्च की इस्थिति भी बनती है विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी पारिवारिक दायत की पूर्टी होगी और चोटी यात्रा का योग भी बनता है मित्वन राशिके जात्कों के लिए कारियोजनाओं की नीरंतर्दा बनी रहेगी नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और उसको आप सरलता से संपन भी कर सकते हैं सफलता के सिखक तक पहुँचने से आपके आत्म विश्वास और सामाजिक प्रतिष्ठा में ब्रिध्धी होगी और पारिवारिक प्रिणा सगारात्मक रूप से मिलती रहेगी आठिक लाब की स्थिती मन मुताबिक बनी रहेगी संतान संबन्धी उतेशों की पूर्ति होगी मगर थोड़ा मानसिक दबाव भी संबव है विध्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिख्ध होगा प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए आज का दिन उत्तम है पूरे दिन सम्मान जनक इस्थिती बनी रहेगी और पारिवारिक प्रतिष्ठा में बिध्धी होगी करकराश के जात्कों के ब्यावसाय संबन्धी मामलों में पूरी तरह से सफलता का संकेत मिलता है बौधिक चमता का विकास होगा और नेत्रित करने का मौका मिलेगा आपकी कारी और जनाय मन मुताबिक धंक से पूरी होगी मगर संबन्धित मामलों में भाग दोड़ और मानसिक उद्ध्यग्निता की इस्थिती भी बनी रहेगी विभागिय करमचारियों का अधिकारियों से सहयोगी रवया कायम रहेगा और लाव की उमीद बनती है मगर संबन्धित चिंता मन में लगी रहेगी विद्याख्यों के लिए आज का दिन महनत वाला होगा परिश्रम के अनुसार फॉल की प्राप्ती होगी साथ ही स्वास संबन्धी आवसक सावधानी बनाए रखे सिंग रासी के जातकों के लिए दोपहर तक का समय स्वास संबन्धी उतार चढ़ाओ और कारे छेतर में आ रही रुकाओटों के प्रतिके इंदित रहेगा मगर दोपार बाद आदमिश्वास और सक्रियता में सुधार होगा और कार्योजनाओं में गती आएगी सासन सत्ताव अधिकारियों का सही जोग बना रहेगा आर्थिक लाव की इस्थिती मन मुताबिक बनी रहेगी और धार्मिक भावना में वृद्धी होगी विद्याकियों को अध्यान अध्यापन के लिए मेहनत करनी पड़ेगी अभ्यास जारी रखें साथी साथ स्वास संबंधी मामलों में जटिलताएं संभावित हैं उची तर्चिकित सकी ये दिशानियर रेस का पालन करना चाहिए कन्याराश के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा कारेच्षेत की निरंतरता बनी रहेगी ब्यावसाइक मामलों को सुद्रिड करने में सहयोग मिलेगा मगर नई कारियोजनाव के लिए आपकी सक्रियता मानसिक अस्तर पर प्रभावित रहेगी आपके राशी स्वामी बुद्ध राहू के साथ एकादस भाव में वक्री होकर बैठें मन के नकारात्मक विचारों से परहेच करें सार्थक प्रयास जारी रखें सफल रहेंगे आर्थिक लाव में उतार चढ़ाव बना रहेगा चोटी यात्राएं संभावित है मगर संतान संबंदी चिंता बढ़ सकती है विध्याथियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा स्वास संबंदी आवसर सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं तुला रासि के जात्कों के लिए अच्छे समय का संकेत मिलता है मानसिक और सारी कस्तर की उर्जा बनी रहेगी कारेच छेत्र में दिढ़िछा सकभी और सकारात्मक पहल जारी रहेगी चंद्रमा के पहले बुद्ध के फिर दोपहर बात केत्र के नक्छत्र में होने से कुछ कामों में नकारत्मक मिचार पहल करेंगे और रुकावट की संभावना भी बनती है मगर अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा साज्येदारी के कामों में सावधानी बरकरार रखें कारेच्षेदर की गती प्रभावित हो सकती है विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिल सकती है पारिवारिक सहयोग बना रहेगा और सुख सभार में ब्रिद्धी होगी ब्रिश्यक राशिक के जात्मों के लिए शारिविक स्वास्त, कारियोजनाएं और मानसिक उर्जास्तर प्रभावित हो सकता है चंद्रमा दो पहर तक पांचमें भाव में फिर छठमें घर में गोचर करेंगे नई कारियोजनाओं के प्रती देड़िचा सकती और आत्मिश्वास के प्रभावित होने का संकेथ भी मिलता है हाला कि शासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा और कारिछित की निरंतरता बनी रहेगी रुके हुए काम संपन्ध हो सकते हैं आठेक लाग के स्थित्ती सामानी रहेगी आवशक संसाधनों में विध्धी होगी विध्याथियों को अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी और स्वास समंधी आवशक साउधानी बनाए रखे धनुराशी वाले जातक शारीरिक और मानसिक अस्तर पर प्रभावित रहेंगे अनावशक व्यगरता हर काम करने के प्रति जल्दबाजी और आत्मिश्वास में कमी संभावित है हलाकि अधूरे काम पूरे होंगे नई कार्योजनाओं को लागू करने में सफल रहेंगे और आठिक लाग की इस्थिती मन मताबिक बनी रहेगी सासन सथाव और हिकारियों का सहयोग भी बरकरार रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक रहेगा प्रतियोगी परिक्षाओं में सफल होने का संकेत मिलता है मगर स्वास संबंधी आवसरक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं मकर राशी वाले जात्कों के लिए कार इच्छे से संबंधित मामले पूरे होंगे और नीजी मामलों के संदर्व में आर्थिक निवेस की सोच बिक्सित होगी हाला कि कार जोजनाओं में साथक प्रयास जारी रहेगा मगर पारिवारिक सुक संतुष्टी और भविस को सुरक्षित रखने की चिंता बनी रहेगी कुछ मामलों में अनावसक चिंता ब्यद्रता और जल्दबाजी भी महसूस होगी आर्थिक लाव सामाने रहेगा नीजी संबंध प्रगाड होंगे और सा संबंध यावसक सावधानी रखनी पड़ेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यापन में प्रयास जाली रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कुम्बराशी वाले जातकों के लिए आज का दिन पराक्रम बढ़ाने वाला होगा मगर तर्क बितर्क करने की मनोबृत्ती भी बनी रहेगी मन का आंतरदंद आपकी कारे चमता और आत्मिश्वास को प्रभावित कर सकता है हाला कि कारे च्छत की निरंतरदा बनी रहेगी और आठिक लाफ सामानी रहेगा बड़े बुजर्गों का सहयोग और उनकी प्रेरना लाफजायक से दोगी चंद्रमा के केतु के नक्षत्र में होने से मन अग्यात भैस से ग्रस्त रहेगा अनावसक वाद विवाद से दूर रहें विद्र्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा सकारात्मक प्रयास जारी रखें और वैवाहिक प्रस्ताव के लिए सफलता की संभावना बनती है मीन राशी वाले जातकों के लिए वाणी में ब्यगरता और आर्थिक पक्ष की चिंता स्वाभाविक रूप से बनी रहेगी हाला कि हर कामों में द्रड़ों विश्वास की भावना जागरित होगी और बोधिक चमता का विकास होगा कार्य वजनाव की निरंतरता बनी रहेगी और आर्थिक लाब सामानी रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे मगर महत्पूर्ण और ठोस निरने सोच समझ कर सावधानी से लेने चाहिए कारेच्षेद के प्रती संजीदगी और आत्लिश्वास बनाए रखे विद्यातियों को सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी साथी साथ स्वास समंद्री आवशक सावधानी बनाए रखे और वाहन चलाने में सावधानी बड़ते आज के लिए वस इतना ही कल फिल्मी लेंगे ओम नमाशिवाए